नमस्कार। प्रस्तुत है 2024 में जैक द्वारा आयोजित वर्ग आठ के एस ए वन परीक्षा के गणित के प्रश्न पत्र का हल और इस सीरीज का ये पार्ट थ्री वीडियो है। यह भी बता दूँ कि यह परीक्षा सिर्फ एसओई स्कूलों एवं प्रखंड स्तरीय आदर्श विद्यालयों के लिए ही आयोजित की गई थी। सामान्य विद्यालयों के लिए यह आयोजित नहीं था और यह परीक्षा जैक द्वारा लिया गया था और सभी प्रश्न एमसीक्यू थे। गणित के अंतर्गत 40 प्रश्न थे। तो इससे पूर्व मैंने पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो प्रस्तुत किया है, जिसमें मैंने प्रश्न संख्या एक से लेकर 20 तक के प्रश्नों को हल किया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उन दोनों वीडियो का लिंक डाल दूँगा। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य देखें, यह आपको आगे की परीक्षाओं की तैयारी के लिए काफी उपयोगी साबित होगा। मैं कोशिश करता हूँ कि सभी प्रश्नों को बिल्कुल आपको समझाकर पूरी व्याख्या के साथ आपको बताऊँ, ताकि उसके <clears throat> जो उसमें जो फॉर्मूला यूज हो रहे हैं, जो ट्रिक यूज हो रहा है, सारा आप अच्छी तरह से समझ पाए। तो ये प्रश्न संख्या 21 है। यहाँ क्या है, a plus B whole square minus A minus B का होल स्क्वायर। तो देखिए हमारे पास आइडेंटिटी है, हम जानते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus two A B plus B square. ठीक इसी तरह से ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है A square minus two A B plus B square. तो इन दोनों आइडेंटिटी की सहायता से ही हम इसे हल करेंगे। तो चलिए हल करते हैं। अब यहाँ a plus B whole square है, तो यहाँ हम लिख देंगे क्या, a square plus two A B plus B square minus A minus B का होल स्क्वायर का जो यहाँ पर है formula, A square minus two A B plus B square.
Equal to A square plus two A B plus B square minus, गौर करें यहाँ पर चिन्ह है माइनस, तो जब इसका ब्रैकेट हटाएँगे तो इसके अंदर का सारा चिन्ह जो है वो चेंज हो जाएगा। तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर, यहाँ माइनस था, ये हो जाएगा प्लस टू ए बी, और ये प्लस था, यहाँ हो जाएगा माइनस बी स्क्वायर। अब देखिए यहाँ ए स्क्वायर है और यहाँ माइनस ए स्क्वायर, ये कैंसिल हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ प्लस बी स्क्वायर है, यहाँ माइनस बी स्क्वायर है, ये भी कैंसिल हो गया। तो ये बच क्या गया, आ, क्या गया two A B plus two A B, तो ये हो गया फोर ए बी। तो ये हमारा ऑप्शन डी सही है। अब प्रश्न संख्या 22 देखिए, यहां क्या है, फाइव एक्स वाई तथा two x minus two y plus one का गुणनफल है, ये गुना करना है। तो आइए गुना करते हैं। Five x y into two x minus two y plus one, तो ये गुना करेंगे तो आ, पहले आ, इस फाइव एक्स वाई का गुना ये टू एक्स से होगा, तो ये हो जाएगा, पहले हम अंक जो गुणांक होते हैं उनका गुना करते हैं, तो पांच और ये दो, पांच दूना दस, और यहां भी x है, यहां भी x है, तो दोनों का घात क्या है, एक है, यहां भी एक है, यहां एक है, तो जब गुना करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, वाई तो अकेला है y। अब इसके बाद चिन्ह है माइनस, ये चिन्ह यहां रख देंगे। फिर इसी तरह से गुना करेंगे, पांच को दो से करेंगे, पांच दूना दस, और x अकेला है, x हो गया। यहाँ y का घात एक है, यहां भी y का घात एक है, तो y का घात हो गया दो। गुना की स्थिति में घात जोड़ दिया जाता है। इसके बाद है प्लस, और यहाँ वन है, तो यानी एक से गुना होगा तो वही रह जाएगा फाइव एक्स वाई। तो ये देखिए कौन सा हमारा ऑप्शन सही है, सी वाला ऑप्शन सही है। अब प्रश्न संख्या तेईस, ये बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। यदि टू ए इंटू ए का गुना आता है ट्वेल्व ए तो ए का मान क्या होगा? अब यहाँ ए का मान ऐसा रखना है जिसको उसी से गुना करेंगे तो हम उसका पहला जो इकाई का जो अंक होगा वो सेम आना चाहिए। तो ऐसे प्रश्न में आपको ज्यादा परेशान नहीं होता होना है। एमसीक्यू प्रश्न है, आप इसका ट्रिक ये है जल्दी बनाने के लिए कि आप एक एक ऑप्शन को यहाँ फिट करके देख लें कि वो यहाँ बैठ रहा है या नहीं, कौन सा ऑप्शन बैठ रहा है। तो पहला यहाँ है तीन, यहाँ तीन बैठाइए तो आ, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए मैं करता हूँ टू थ्री, यहाँ थ्री, तो ये गुना करते हैं तीन तिहाई नौ, तीन दूना छः, तो ये सेम तो नहीं आ रहा है ना, तो ये नहीं हुआ, ये वाला नहीं होगा। अब ये बी वाला बैठाते हैं, टू फाइव इंटू ये फाइव, पाँच पच्चीस पच्चीस के पाँच हाथ में रहा हासिल दो, पाँच गुना दस दो बारह, ये हो गया, यानी ए का क्या होगा, फाइव होगा। क्लियर है ना? तो ये ट्रिक है, जब आप एमसीक्यू प्रश्न आता है तो ये ट्रिक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, यदि x कोई गैर शून्य पूर्णांक हो तब x to the power minus one होगा। ये घातांक के जो नियम है उसे संबंधित है। हमारा एक नियम क्या है, a to the power minus one होता है तो ये वन बाई ए हो जाता है। तो इस तरह से हम देखें यहाँ ए की जगह x है तो ये वाला बी नंबर ऑप्शन हमारा सही है। अब ये आ, है zero point zero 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 one five का मानक रूप। तो मानक रूप लिखने का तरीका ये है और ट्रिक कहेंगे, ट्रिक ये है, आ, मैं बताता हूं। जीरो दशमलव zero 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 zero, आप इसको बड़ा सावधानी से गिन लें, दो दो चार दो छः, तो उतना ही हमने लिखा है, दो दो चार दो छः, उसके बाद फाइव। तो ये जो दशमलव है मानक रूप लिखने के लिए हमें इस दशमलव को उठा के यहां लाना होगा, है ना। तो ये हो जाएगा एक दशमलव पांच गुना, अब ये दस का घात, अब घात क्या होगा, इसका पावर क्या होगा, अब हम ये गिनेंगे कि कितने अंक हम इस साइड दाहिनी ओर लाए दशमलव को। तो एक दो तीन चार पांच छह सात, तो ये हो जाएगा माइनस सात। ठीक है? तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही है। ये ट्रिक आपने समझ लिया तो इस तरह के प्रश्न आपका आराम से बन जाएगा। प्रश्न संख्या 26 ये है a equal to zero b equal to minus one और c equal to to. तो ये जो दिया गया व्यंजक है, उसका मान बताना है। इसमें करना कुछ नहीं है, जो मान दिया गया है उसको हम बैठा के इसको कैलकुलेट कर लेंगे। तो सबसे पहले है ए, ए कितना है? जीरो। उसके बाद बी, बी कितना है? माइनस वन, ठीक है, इसको ब्रैकेट में रख रहे हैं क्योंकि माइनस है। अब इसके बाद क्या है? टू ए यानी टू इंटू शून्य माइनस थ्री बी यानी three into minus one plus C, C यानी टू। इसके बाद माइनस है टू ए यानी टू इंटू शून्य minus three B three into minus one. थोड़ा साफ से लिख दे, हाँ, थ्री इंटू माइनस वन और इंटू सी है यानी टू। बड़ा लंबा हो गया ना। चलिए, शून्य में कुछ भी जोड़े तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो ये रह गया माइनस वन। फिर यहां देख रहे हैं टू इंटू शून्य यानी ये शून्य हो गया, और ये थ्री इंटू माइनस वन है, है ना, और यहां माइनस है तो ये हो जाएगा plus three plus two minus ये शून्य, दो से शून्य को करेंगे तो शून्य हो गया। फिर यहां पर हो जा रहा है प्लस थ्री और into two equal to minus one, और ये हो जाएगा तीन अदो पांच इंटू फाइव माइनस ये थ्री इंटू टू, तो ये हो गया माइनस वन से पांच को गुना करेंगे तो माइनस फाइव, और ये माइनस तीन को दो से करेंगे तो छह, ये हो गया माइनस एलेवन। सावधानी से करेंगे तो इसमें गलती नहीं होगा, थोड़ी सी गलती अगर हम सावधानी नहीं बरतेंगे तो इसमें गलती होने की संभावना है, क्योंकि थोड़ा सा लंबा सा व्यंजक है, बड़ा सा व्यंजक है। तो ये हमारा आ गया ऑप्शन नंबर बी।
प्रश्न संख्या सत्ताईस, एक घनाभ का आयतन क्या है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः five x, three x square और seven x to the power four है। तो हम जानते हैं आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, घनाभ का आयतन है ना। आयतन का मतलब यहाँ पर समझिए घनाभ का आयतन, मैं यहाँ पर नहीं लिख रहा हूं। इक्वल टू लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई। चलिए यहाँ पर लिख देता हूं, नहीं तो कंफ्यूजन होगा आपको। घनाभ का आयतन, तो यहाँ लंबाई है फाइव एक्स इंटू चौड़ाई है थ्री एक्स स्क्वायर इंटू ये है ऊंचाई seven x to the power four. तो पहले हम जो गुणांक है, संख्यात्मक गुणांक, उनको हम गुना करते हैं। तो पांच दिया पंद्रह, पंद्रह को सात से करेंगे तो एक सौ पांच। अब यहां देखिए, यहां x का घात एक है, यहां x का घात दो है, यहां x का घात चार है। तो गुना जब करते हैं तो हम आ, आ, हमने ये घातांक के नियम पढ़ा है कि a to the power m into a to power n, ये होता है a to the power m plus n, यानी घातांक जोड़ दिए जाते हैं। तो यहां हम सारे घातांक को जोड़ देंगे, यहां पर कुछ नहीं है तो इसको हम एक मानेंगे, एक दो तीन चार सात, तो x का घात हो जाएगा यहां पर सात। तो ये कौन सा है, ए वाला ऑप्शन हमारा आंसर है। अब प्रश्न किया अट्ठाईस, यदि तीन अंकों की संख्या सात दो एक्स है तो नौ, हाँ सॉरी सात दो एक्स नौ से विभाज्य है तो एक्स का मान है। तो नौ से विभाज्यता का नियम हम जानते हैं, वो क्या है कि यदि दी गई संख्या के अंकों का योग नौ से विभाज्य हो तो वह संख्या भी नौ से विभाज्य होती है। मैं फिर से, से दोहरा रहा हूं, नौ से विभाज्यता का नियम यह है कि यदि दी गई संख्या के अंकों का योग नौ से विभाज्य है तो वह संख्या भी नौ से विभाज्य होगी। तो यहां पर भी बिल्कुल ही चूंकि एमसीक्यू है, हम लोग ट्रिक अपनाएंगे। जो चार ऑप्शन दिया गया है इसी को बराबर बराबर बैठा के चेक कर लेंगे, है ना। तो वैसे उससे क्या होगा ना कि आप अगर ये विभाज्यता का नियम नहीं भी जानेंगे, याद नहीं भी होगा तो भी आपका बन जाएगा।
मैं कोशिश करता हूँ कि अपने सभी वीडियो में कोशिश करता हूँ कि जब एमसीक्यू प्रश्न होते हैं तो जो तरीका है मेथड डिस्क्रिप्टिव वाला, उसके साथ साथ मैं ट्रिक भी बताता हूँ, ताकि जब एमसीक्यू प्रश्न आते हैं तो वहाँ परीक्षा में समय की भी आ, आ, थोड़ी सी दिक्कत होती है, कम समय रहता है। तो जब हम ट्रिक को अपनाएँगे तो समय की बहुत बचत होगी। और यह जो ट्रिक वाली तरीके हैं, विधि है, वो आपको प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत ज़्यादा सहायता करेगी। तो ट्रिक यही है कि हम बैठाते जाएँगे। तो पहला सिक्स है तो हम बैठा दे रहे हैं, है ना। अब इसको हम अंकों को जोड़ते हैं, seven plus two plus six, sorry ये बराबर का चिन्ह नहीं देंगे, नहीं तो ये कंफ्यूजन हो जाएगा। तो इसके इसके छह जब बैठाते हैं तो जब इसको जोड़ते हैं तो ये हो जाए सात दो नौ और छः सोलह, और हम जानते हैं सोलह नौ से विभाज्य नहीं है। इस बार सात बैठाते हैं, सात और दो सात, तो यहाँ पर सात जोड़ दो जोड़ सात, तो ये हो जा रहा है सात दो आ, नहीं सॉरी सात दो नौ, नौ छः पंद्रह होता है, सॉरी पंद्रह, तो फिर नौ भी पंद्रह भी नौ से विभाज्य नहीं है, यहाँ पर होगा सोलह, तो सोलह भी नौ से विभाज्य नहीं है, तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं है, ये भी आंसर नहीं है। अब आठ बैठाते हैं, सात दो आठ, तो यहाँ पर सात जोड़ दो जोड़ आठ, ये हो जा रहा है सत्रह, ये भी नौ से विभाज्य नहीं है। तो इस बार सात दो नौ, तो यहाँ जोड़ते हैं अंकों को, सात जोड़ दो जोड़ नौ, तो ये सात दो नौ और नौ अट्ठारह, तो देखिए ये अट्ठारह नौ से विभाज्य है, तो हमारा आंसर होगा नौ। यहाँ पर हम x की जगह क्या रखेंगे, नौ रखेंगे। प्रश्न संख्या उनतीस, five to the power minus three का गुणात्मक व्युत्क्रम क्या है? तो गुणात्मक व्युत्क्रम वह संख्या होती है जिससे उस मूल संख्या को जब हम गुना करते हैं तो आंसर वन आना चाहिए। तो इसका सीधा सा जो ट्रिक है कि अगर ये माइनस है, है ना, यहाँ, तो ये प्लस कर देंगे, बस वही गुणात्मक हो जाएगा। तो ये कौन सा होगा, ये ए।
अब प्रश्न संख्या तीस है, प्रथम चार विषम प्राकृत संख्याओं का योगफल है। तो इसका जो नियम है वो ये है कि प्रथम चार विषम है तो ये चार का स्क्वायर हो जाएगा, यानी सोलह। अब आप कहेंगे कि ऐसे भी तो हम इसको जोड़ेंगे one plus three plus five plus seven, तो आसानी से हम जोड़ लेते हैं। ठीक है, जब ऐसा छोटा है तो हम जोड़ लेते हैं, लेकिन जब बड़ी संख्याएँ रहेंगी, यहाँ चार के जगह दस लिख देगा, है ना, बारह लिख देगा, तब थोड़ा इस तरह से जोड़ने में आपको समय लगेगा और गलतियाँ होने का भी चांस रहेगा। तो इसलिए इसको हमको याद रखना है, अगर चार प्रथम से, लेकिन यहाँ भी ये भी है प्रथम से शुरू होना है, चार है प्रथम चार विषम है तो चार है तो चार का स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, तो ये थे प्रश्न संख्या 21 से लेके 30 तक के प्रश्नों का पूरी व्याख्या के साथ आ, हल। आशा है कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि पसंद आएगा और इससे आपको सहायता मिलती है तो आप इसे लाइक भी करें और आपको कैसा लगा इसे कमेंट में भी लिखें। धन्यवाद।